Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. Munshi Premchand ji ने लिखा है कि किसान के बेटे को अगर गोबर में से बदबू आने लगे तो समझ लीजिए देश में अकाल पड़ने वाला है। तो इसी के बारे में आज हम आपसे बात करने वाले हैं। हम अपने प्लांट्स के लिए खाद कहाँ से लेकर आते हैं इसके बारे में ऑलरेडी हमने वीडियो शेयर की हुई है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए। केवल खाद लाना ही कोई काम नहीं होता, उसके बाद बहुत सारा काम होता है जिसके लिए मेरा लगभग पूरा दिन ही चला जाता है। आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे से लेकर दोपहर के तीन बजे तक मेरा काम हो पाया, जिसमें ये गोबर की खाद है और गोबर की खाद में काफ़ी सारा कूड़ा भी होता है। अब उस कूड़े में क्या होगा, इस कूड़े में कोई बेकार चीज़ नहीं होती है, इसमें घास फूस होती है। आपने अगर गन्ना देखा हो तो गन्ने में जो ईख होती है, यानी उसकी जो पत्तियां होती हैं, जब वो सूख जाती हैं तो शायद उनको पताई बोला जाता है कहीं कहीं पर, तो वो सूखी हुई जो पत्तियां होती हैं वो सर्दियों में जो पशु होते हैं, गाय भैंस होती हैं, उनके नीचे उनको डाला जाता है जिससे गर्माहट रहे। तो जो खाद में अक्सर पताई आपको सर्दियों में देखने के लिए मिल जाएगी। इस तरह की छोटी छोटी घास के टुकड़े ये हैं। तो जिनके यहाँ से हमारे घर पर दूध आता है उन्हीं के यहाँ से ये खाद भी आता है और इसमें इस तरह के छोटे-छोटे तिनके रहते हैं। वैसे तो आप इसको ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम हमारे गार्डन में एकदम खाद को साफ़ करके ही रखते हैं और यूज़ करते हैं। तो उसके लिए हम इन पत्तियों को हटा देते हैं क्योंकि ये काफ़ी दिनों के बाद डिकम्पोज होती हैं, यानी ये गलती नहीं है काफ़ी समय तक, इसीलिए हम इसको हटा देते हैं। कभी-कभी खाद में काफ़ी सारे इंसेक्ट भी निकलते हैं, यानी कान खजूरा, सेंटीपीड, मिलीपीड या केचुआ या सांप का बच्चा भी एक बार निकला था, आपसे शेयर किया था। इसीलिए इसको साफ़ करके ही हम रखते हैं। साफ़ करने में ज़्यादा कोई मेहनत नहीं होती है, लेकिन इन पत्तियों को हटा देना होता है जिससे जब भी हम खाद यूज़ करें तो उसको एकदम से निकाल कर पौधों में यूज़ कर सकें। तो हमारा काम यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ जाता है क्योंकि जो बड़े-बड़े शहर हैं वहाँ पर आपको वर्मी कंपोस्ट ईजीली मिल जाता है, लेकिन हमारे यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट का बैग नहीं मिल पाता है और ऑनलाइन में हमें ये नहीं पता होता कि ये खाद है भी या कहीं से भरा हुआ कोई कूड़ा है, तो उसको लेकर हमारा एक्सपीरियंस अच्छा नहीं है। इसीलिए हम देसी खाद का ही प्रयोग करना ज़्यादा पसंद करते हैं, या वर्मी कंपोस्ट अगर आपके आसपास कहीं बन रही है तो वहाँ से भी आप लेकर आ सकते हैं। खेतों में कई लोग बना रहे हैं आजकल, तो ऑर्गेनिक खाद का ही यूज़ कीजिए। तो गोबर की खाद की बात हमने स्टार्टिंग में की थी, अगर किसान के बेटे को गोबर की खाद में बदबू आने लगे तो समझ लीजिए देश में अकाल पड़ने वाला है। तो ये इसीलिए कहा गया है कि जो हमारा काम है हमें उससे कभी नफरत नहीं करनी चाहिए, उसको पूरी लगन के साथ करना चाहिए। इसको साफ़ करने के लिए भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना चाहिए, हैंड ग्लव्स का यूज़ करना चाहिए और मास्क पहनकर ही ये काम करना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है इसमें धूल भी होती है, मिट्टी भी होती है, तो वो धूल मिट्टी का काम थोड़ा मास्क पहनकर ही करना चाहिए और हैंड ग्लव्स का यूज़ कीजिए तो आपको गंदा भी नहीं लगेगा, बुरा भी नहीं लगेगा। क्योंकि काफ़ी व्यूअर्स इसको देखकर सोच रहे होंगे पता नहीं ये तो बहुत गंदा सा काम है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप एक नेचर लवर हैं, गार्डनिंग पसंद करते हैं तो आपको इसमें बिल्कुल भी कोई परेशानी नहीं होगी और इसमें स्मेल नहीं आती है क्योंकि ये कच्चा गोबर का खाद नहीं है, ये खाद बन चुका यानी डिकम्पोज हो चुका गोबर का खाद है।
हमारे यहाँ तो पूजा पाठ से लेकर त्योहारों तक गोबर का बहुत ज़्यादा महत्व है। पहले घर भी गोबर से ही लिपाई पुताई उन पर की जाती थी। तो गोबर का महत्व अपने आप में काफ़ी ज़्यादा है। पेड़ पौधों से लेकर आप जो सब्जियां खाते हैं, फूल देखते हैं, उसमें देसी खाद का ही ज़्यादातर प्रयोग किया जाता है। आजकल तो केमिकल फर्टिलाइज़र भी यूज़ होने लगे हैं, लेकिन देसी खाद का अपना एक अलग महत्व है। तो हमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता, ये पत्तियाँ हटा देनी होती है। अगर इसमें कई कई कंकड़ भी होते हैं उनको हटा देते हैं और इस तरह से निकल कर आता है ये साफ़ देसी खाद, गोबर की खाद, जिसको काउडंग भी कहते हैं। तो इसको हम अपने प्लांट्स में यूज़ करते हैं क्योंकि हमारे यहाँ पर यही ईजीली मिल पाता है। वैसे तो कई देसी खाद हैं, सरसों की खली का भी आप यूज़ कर सकते हैं, कंपोस्ट घर पर किचन वेस्ट से बना सकते हैं, जो सब्जियों के छिलके, फलों के छिलके होते हैं, लेकिन ये आसानी से मिल जाता है अगर आपके आसपास, तो इसको ही यूज़ कीजिए। कंडे जो होते हैं, जिनको उपला भी बोला जाता है, गोबर के उपले, उनका भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो दिन में हम वीडियो शूट नहीं कर पाए, अब रात में हमें याद आया तो फिर शूट की है। तो इस तरह से हमारा जो खाद है बिल्कुल साफ़ सुथरा बनकर तैयार है। अब हम इसको कभी भी अपने प्लांट्स में यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इस समय रिपोर्टिंग का समय है, तो इनको यूज़ करना होगा। अगर आपको गोबर की खाद नहीं मिल पा रही है तो गोबर के जो उपले होते हैं, जिनको कंडा भी कहते हैं, उनका प्रयोग भी आप कर सकते हैं। चाहे तो उसको चार पाँच दिन के लिए पानी में भिगा कर रख दें और, और फिर उसे दस गुना पानी में मिला करके अपने पौधों में दें। बहुत अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र बन जाता है। या उसका पाउडर बनाकर भी आप पौधों में डाल सकते हैं अगर आपको गोबर की खाद नहीं मिल पा रहा है। गोबर की खाद है, वर्मी कंपोस्ट है, ये मेन फर्टिलाइज़र की तरह काम करता है आपके पॉटिंग मिक्स में। यानी जब भी आप किसी पौधे के लिए मिट्टी तैयार करते हैं, गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट ही ऐसा फर्टिलाइज़र है जिसको आप ज़्यादा मात्रा में यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि एक मेन फर्टिलाइज़र के तौर पर। बाकी तो आप जैसे मान लीजिए केमिकल फर्टिलाइज़र भी अगर आप दे रहे हैं या फिर सरसों की खली है या दूसरा लिक्विड फर्टिलाइज़र है, वो आप ऊपर से ही तो देंगे प्लांट्स के लिए, लेकिन जो मेन फर्टिलाइज़र है जो वर्क करेगा वो गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट ही मेन आपको यूज़ करना है या कोई भी कंपोस्ट। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हम भी प्रोफेशनल किसान नहीं हैं, हमारे यहाँ सब जॉब में है, लेकिन हमारे सभी के पूर्वज कभी ना कभी किसान रहे हैं और वो टच हमारे में रहना चाहिए, ज़मीन से जुड़ा हुआ रहना चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं अरे नहीं भाई, हमारे हाथ ख़राब हो जाएंगे, हमारी स्किन, हमारे नेल्स ख़राब हो जाएंगे, मिट्टी का काम हम नहीं कर सकते। तो आप हैंड ग्लव्स पहनकर भी गार्डनिंग कर सकते हैं। नेचर लवर होने का मतलब केवल ग्रीनरी में फ़ोटोज़ क्लिक कराना नहीं है। नेचर लवर नाम से और काम से दोनों से बनिए और गार्डनिंग कीजिए। कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछेगा। वीडियो कैसी लगी बताइए। Thank you.